बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि Mitti ke bartan को किस तरह से ख़रीदा जाता है और उसे कैसे maintain करेंगे और उसे कैसे, किस तरीके से हम wash करेंगे। सबसे पहले बर्तन हमारा हैवी होना चाहिए, हल्का बर्तन क्रैक हो जाता है, इसलिए देखिए कि जब भी बर्तन मिट्टी का लीजिए तो वो वज़नदार हो, हाथ में पकड़ के उसे अच्छा वज़नदार होना चाहिए। और सबसे पहले यूज़ करने से पहले हमें एक टब में पानी लेके उसे पूरी तरह से डुबो देना चाहिए बर्तन को। कम से कम 12 घंटे तक हमें Mitti ke bartan को डुबोए रखना है, जिसे सारा पानी मिट्टी बर्तन हमारा एब्सॉर्ब कर ले। इससे मजबूती और अच्छी हो जाती है हमारी बर्तन। ये 12 घंटा हो गया है, अब मैं इसे पानी से निकाल दूंगी और इसे धूप या फिर फ़ैन के नीचे अच्छे से सूखने देंगे। मैंने एक कॉटन का कपड़ा लेके थोड़ा सा पोंछ ली जिससे ये फटाफट सूख जाए। इसे कम से कम छः घंटा सूखने दीजिएगा। अगर धूप है तो वो एक दो घंटे में ही सूख जाएगा, लेकिन हाँ फ़ैन के नीचे थोड़ा और सख्त अच्छे से सूख जाए। जैसे कि बारिश का मौसम है तो मैंने फ़ैन के नीचे सुखाया है, तो मुझे कम से कम चार छः घंटा लगा है। ये देखिए बर्तन अच्छे से सूख गया है। अब इसका सबसे मेन प्रोसेस है कि इसे बहुत ही अच्छा सीज़न करना है ऑयल से। तेल चारों तरफ से हमें बहुत ही अच्छी तरह से लगानी है, कोई कॉटन कपड़े से या फिर ब्रश से। ब्रश से चारों तरफ नहीं लगती, इसलिए मैंने एक कॉटन छोटा सा टुकड़ा लिया है और इसे बहुत ही अच्छे से ऑयल लगा दी हूँ। इससे बर्तन हमारा ऑयल पूरा एब्जॉर्ब कर लेता है और हमारे बर्तनों में एक अच्छी मजबूती आती है, जिससे क्रैक होना वो सब नहीं होता है। ये एक ही बार हमें करना है जब हम नए बर्तन लेकर आए, ताकि हमारी बर्तन और मज़बूत और अच्छा हो जाए। अब इसे दो घंटे तक सोखने दीजिए, तेल हमारा पूरी तरह से एब्जॉर्ब कर लेगा। Mitti ke bartan में जो, जो भी मिट्टी, Mitti ke bartan में खाना पकाएंगे वो एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाएंगे, क्योंकि इसमें बहुत न्यूट्रिशियस और बहुत ही स्वाद होता है। और ये जो सीजनिंग है ये इसे हमें एक ही बार करना है। ये देखिए ऑयल फटाफट एब्जॉर्ब करना शुरू कर दिया है। अब सबसे पहले ये पूरा एब्जॉर्ब हो जाए उसके बाद हम सबसे पहले चावल चढ़ाएंगे, चावल पकाएंगे इसमें। तो मैंने बर्तन में पूरा पानी भर दिया है, पानी हमें ज़्यादा डालनी है। अब इसे बॉईल होने रखूँगी।
ये देखिए हमारा पानी बॉईल हो गया, अच्छा हीट गर्म हो गया है। अब इसमें राइस डालेंगे। राइस को भी अच्छे से ढक के अच्छे से पका लीजिएगा। बीच बीच में चेक कीजिएगा कि हमारा राइस हुआ है कि नहीं, क्योंकि इसमें पानी ज़्यादा डाला है इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा करके निकाल रही हूँ, ताकि इसी में मैं स्लो फ्लेम पे भाप पे राइस को भी रखूँगी, या फिर इसे ड्रेन कर लीजिएगा। ये देखिए हमारा राइस भी रेडी हो गया है। सबसे पहले हमें राइस चावल ही पकानी है, जिससे इसका स्टार्च से हमारा बर्तन और सख्त और अच्छा हो जाए। चलिए अब देखते हैं इसे धोए कैसे। सबसे पहले एक पानी से wash कर लीजिएगा। इसके बाद हम नमक से या फिर नींबू के रस से या फिर चावल के आटे से इसे एक स्क्रबर की मदद से अच्छे से धो लेंगे। इसे साबुन या सरफ से नहीं धोना है, वरना हम दोबारा खाना बनाएंगे तो वो चीज़ साबुन या सरफ वो हमारे बर्तन से निकलेंगे, क्योंकि ये एब्जॉर्ब करता है हर एक चीज़। तो इसे कोई साबुन वाबुन से नहीं, या फिर चावल के आटे से या नींबू का रस और नमक से और एक स्क्रबर की मदद से धो लीजिएगा। ये देखिए कितना अच्छा बस साफ़ हो गया है, कोई चिकनाहट या कुछ भी नहीं रहेगा। ये बहुत ही आसान तरीका है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा।